नमस्कार दोस्तों, देखिए आज आपको हम ये हुक लगाना सिखाएंगे और हुक कैसे लगाना चाहिए ताकि आपका blouse फट जाए लेकिन हुक आपका कभी भी टूटेगा नहीं। बिल्कुल परफेक्ट तरीका बताऊंगा। सबसे पहले आपको निशान लगाना बताता हूं कि huk aur high के निशान आपको किस प्रकार से लगाना चाहिए। जैसे हाई का ये निशान है, इसी को आगे बढ़ा देंगे तो हुक का लग जाएगा ऐसे। नीचे की पट्टी थोड़ी सी आपको बढ़ाकर रखना है पाव इंच, तो ये निशान बिल्कुल परफेक्ट तरीके से वहीं पर लग जाता है। ये देखिए सबसे ऊपर वाला हुक एकदम ऊपर रहना चाहिए और ऐसे ही अपने छः huk aur high के निशान लग चुके हैं। अभी देखिए यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा, ये जो हुक रहता है ना ऊपर वाला, इसको कभी भी नीचे नहीं लगाना है। जैसे कई लोग यहाँ पर लगा देते हैं, यहाँ पर हुक लगाने के बाद क्या होता है, ये जो रहता है ना भाग लूज पड़ जाता है और गला उतरने की कुछ हद तक प्रॉब्लम यहाँ से शुरू हो जाती है। तो आपको क्या करना है, ये जो हुक लगाएंगे आप ऐसे लगाना है, एकदम तिरछा और बिल्कुल ऊपर की तरफ ये आना चाहिए हुक, ठीक है। ऐसे रखेंगे हुक को, यहाँ से पाव इंच अंदर रखना है। पाव इंच अंदर क्यों रखना है, क्योंकि जब हुक लगता है और हाई के पट्टी पे जाता है ना तो बीच में से गैप दिखने लग जाता है, तो यहाँ पर से गैप भी बिल्कुल भी नहीं दिखता है। तो देखिए ये मैंने टाके लगाए हैं, ये एक तरीका आपको सिखा रहा हूँ जो सीधा सीधा लगा रहा हूँ मैं huk aur high को। तो देखिए ये सीधे सीधे टाके चल रहे हैं, आपने देख लिया है। इसी तरह से ये सीधे टाके अगर आप लगाते हैं तो आपको कम से कम छः टाके लगाना है यहाँ पर। ये देखिए ऐसे। अब मैं ये माला डाल रहा हूँ। ये माला से क्या होता है मालूम है, यहाँ पर एक गठान टाइप तैयार हो जाती है और फिर ये गठान है ना जल्दी खुलती नहीं है, कपड़े में से हुक को आगे बढ़ने नहीं देती है। अब देखिए ये यहाँ पर इसको ऐसे तिरछा रखना है, मैंने बताया था ना आपको कि ऊपर तरफ जाना चाहिए इसका मुंह, तो ऐसे जाना चाहिए। देखिए एक ये माला हुक के अंदर से निकालना है आपको ऐसे, दूसरी भी हुक के अंदर से निकालना है आपको, ये देखिए ऐसे, ठीक है। अब ये देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है ऐसे। अभी देखिए फिर से ये मैंने माला डाली, ये माला मतलब अपनी गठान बन रही है। यहाँ पर फिर माला डाली मैंने, ये गठान बन गई। अभी ये मैं तोड़ लूँगा और तोड़ने के बाद देखिए ये हुक कितना मजबूत है। लेकिन मैं आपको क्या बता रहा हूँ, इससे भी मजबूत तरीका ये वाला है ताकि हुक आपका कभी भी टूटेगा नहीं। तो देखिए अब हम यहाँ क्या करते हैं, ये लगाया हमने पहला टाका इस पर देखिए ऐसे, और ये देखिए यहाँ पर ये माला डाली। पहले स्टार्ट से ही माला हमने चालू कर दी है ताकि हमारा जो हुक रहेगा ना एकदम मजबूत और पक्का हो जाए। और ऐसे भी नहीं कि हम आधे घंटे तक एक हुक को ही लगाते रहे, बड़ी मुश्किल से इस तरह से टाके लगाएंगे तो तीन तीन टाके या चार चार टाके भी अगर अपन ने एक हुक के गड्ढे में लगाए तो ये अपना हुक बिल्कुल मजबूत हो जाता है और कभी भी उखड़ता नहीं है।
बिल्कुल परफेक्ट तरीका है ये हुक लगाने का। और ये देखिए, ये जो माला डालने से एक फ़ायदा ये होता है कि जल्दी जल्दी जो धागा घूम के आगे हो जाता है, फिर हुक हमारा टूट जाता है, इसमें वो प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये जो माला डालते हैं ना, ये माला एक गठान है। मैं बार बार आपको इसलिए रिपीट कर रहा हूँ ये गठान के बारे में कि ये माला डालना आप सीख जाइए, हुक हो चाहे कांच हो, तो उससे क्या रहता है, धागा जल्दी खुलता नहीं है, एक प्रकार से गठान लग जाए। ये हुक में से निकाला मैंने एक, ये देखिए, ये ऐसे आगे से पीछे से निकालना है आपको हुक के अंदर से, है ना। ये मैंने हुक के अंदर से डाल दिया धागा, ये चला। अभी देखिए यहाँ पर इसको हमको कट कर लेना है। ये मैंने तोड़ दिया डायरेक्ट। आप चाहो तो कैंची से भी धागा काट सकते हैं। ये देखिए दोनों हुक के दो तरीके थे। अभी मैं ये एक तीसरा हुक लगा रहा हूँ, यहाँ पर देखिए इसको ऐसे। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, और ये तरीका कैसे लगेगा कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा कि हुक लगाने का तरीका आपको कैसे लगा। बहुत ज़रूरी है आपकी कमेंट हमें वीडियो बनाने के लिए प्रोत्साहन देती है। और देखिए बहुत हमको अच्छा लगता है आपकी कमेंट पढ़ने के बाद कि आपको भी हमारे वीडियो अच्छे लग रहे हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आएगा तो लाइक भी करते जाइएगा। और अभी देखिए पूरे हुक लगाना आपको सिखाने वाला हूँ आगे कैसे लगेंगे। जो मैंने आपको तरीके बताए ना, दो तरीके, उसके बाद ये एक फास्ट तरीका आपको बता रहा हूँ कि आप भी इस तरीके से फास्ट वीडियो फास्ट हुक लगा सकते हैं, ठीक है। अभी देखिए यहाँ से मैंने ये फास्ट कर दिया है। जल्दी जल्दी से आप भी पाँच मिनट में पूरे हुक लगा सकते हैं। और दोस्तों वीडियो अगर पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन का बटन अवश्य दबाना ऑल के ऑप्शन के साथ। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।